Hello students, welcome to Neo Classes Halsi. आज हम लोग क्लास 10th के संस्कृत के कुछ इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव्स देखेंगे। आज हम लोग संस, संस्कृत में भारतीय संस्कारा चैप्टर का क्वेश्चन देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि कति पुराणानि सन्ति, अर्थात पुराण कितने हैं? पंच मतलब पाँच, दस या पंचदश पंद्रह या अष्टादश अठारह। तो पुराणों की संख्या अठारह है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारतीय संस्कारा पाठे भारतस्य किम रच रचयति, भारतीय संस्कारों से किसकी रचना होती है? तो भारतीय संस्कार से हम व्यक्तित्व की रचना होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कति संस्कारा भवति, संस्कार कितने हैं? पंचदश अर्थात पंद्रह या पंच मतलब पाँच, विंशति बीस या षोडश सोलह। तो संस्कारों की संख्या सोलह है, षोडश संस्कारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अंत्येष्टि संस्कारः कदा भवति, अंत्येष्टि संस्कार कब होता है? तो मरणानंतरम मतलब मरने के बाद, या पानी ग्रहणम या जीवन के पूर्व में या जीवने जीवन में। कहा गया है कि अंत्येष्टि संस्कार जो है वह मरने के बाद होता है, तो मरणानंतरम option number A. Next question है कि प्राचीन काले शिष्याः डैश इति कथ्यते स्म, मतलब प्राचीन काल में शिष्य को कहा जाता था, तो प्राचीन काल में शिष्य को ब्रह्मचारी कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि चरित्र का निर्माण किससे होता है? तो चरित्र का निर्माण किससे होता है? संस्कारों से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अन्नप्राशनम कदा भवति, अन्नप्राशनम जो संस्कार है वो कब होता है? बाल्यावस्था में या गर्भस्थ की अवस्था में या शैशव संस्कारों में या विवाह संस्कारों में? तो अन्नप्राशनम जो है वह शैशव संस्कार में होता है, शैशव संस्कारेषु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि शिष्यस्य प्रथम क्षौर कर्मा कुत्र भवति, शिष्य का पहला क्षौर कर्म कहाँ होता है? तो इनका पहला क्षौर कर्म गुरु के घर में होता है, गुरु गृहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुख्यावसरा केसाम मेलनम भवति, मतलब प्रमुख अवसरों पे, इस चैप्टर में बताया गया है कि जीवन के प्रमुख अवसरों पे परिवार के सदस्यों का मेल मिलाप होता है, तो राइट ऑप्शन हो जाएगा परिवार सदस्य नाम, परिवार के सदस्यों का। अग्नि स्थापनम कस्मिन् संस्कारे भवति, अग्नि स्थापनम कस्मिन् संस्कारे भवति। अग्नि स्थापनम जो है वह किस संस्कार में होता है? तो विवाह संस्कार में अग्नि स्थापित किया जाता है, option number B. Next question देखते हैं कि प्राचीन संस्कृति की पहचान किससे होती है? तो भारत में जो प्राचीन संस्कृति है उसकी पहचान संस्कारों से होती है, option number B. Next question है कि सीमंतोन्नयनम किस प्रकार का संस्कार है? तो सीमंतोन्नयनम जो है वो किस प्रकार का संस्कार है? तो जन्म पूर्व संस्कार तीन बताए गए हैं और उसी में से एक है सीमंतोन्नयनम। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जन्म पूर्व संस्कार कितने हैं? षट मतलब छह, पंच मतलब पांच, एक या तीन। तो जन्म पूर्व संस्कार तीन है, त्रया, त्रया का मतलब क्या होता है? तीन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सप्तपदी क्रिया किस संस्कार में संपन्न की जाती है? तो सप्तपदी जो क्रिया है वह विवाह संस्कार में आता है, option number C. Next question है कि भारतीय जीवन दर्शन का महत्वपूर्ण उपादान है। तो भारतीय जीवन दर्शन का महत्वपूर्ण उपादान यहाँ के संस्कार है, option number B. Next question देखते हैं कि वागदान किस संस्कार में होता है? तो वागदान जो है वह विवाह संस्कार में होता है, option number B. Next question है कि विवाह संस्कार पूर्ण करने के लिए मनुष्य कहाँ प्रवेश करते हैं? तो विवाह संस्कार को पूर्ण, विवाह संस्कार को पूर्ण करते हुए जो मनुष्य है वह अपने गृहस्थ जीवन में प्रवेश करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पानी ग्रहण किस संस्कार में होता है? तो पानी ग्रहण जो है वह विवाह संस्कार में होता है, राइट ऑप्शन, राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। सीमंतोन्नयनम किस प्रकार का संस्कार है? तो ये जन्म के पूर्व होने वाला संस्कार में से आता है सीमंतोन्नयनम, option number A. Next question देखते हैं कि सप्तपदी क्रिया किस संस्कार में संपन्न की जाती है? तब यह विवाह संस्कार में संपन्न की जाती है। अगला है कि केशांत संस्कार कहाँ होता है? तो केशांत संस्कार जो है वह गुरु के गृह में होता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि शैशवावस्था, शैशवावस्था के संस्कार कितने हैं? तो शैशव अवस्था में छह संस्कार आते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पुंसवनम, पुंसवनम संस्कार कब होता है? तो पुंसवनम संस्कार जो है वो भी जन्म के पहले ही हो रहा होता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारतीय संस्कृति की अद्वितीय विशेषता क्या है? तो भारतीय संस्कृति की अद्वितीय व्यवस्था हमारे यहाँ का विशेषता हमारे यहाँ का क्या है? संस्कार है। अगला क्वेश्चन है कि गोदान किस संस्कार का मुख्य कर्म है? तो गोजा, गोदान, गोदान जो है वह गुरु के घर में होता है और ये केशांत संस्कार का मुख्य कर्म है।
तो इस चैप्टर में हम लोग ने हम लोगों ने संस, भारतीय संस्कारा चैप्टर का कुछ Objective देखा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.